Very good morning. नहीं, आज आफ्टरनून।
Good morning sir.
हाँ, यही तो मैं टेस्ट कर रहा था। <laughs> हमने क्या बोला अभी? <laughs> वेरी गुड मॉर्निंग आज नहीं, गुड आफ्टरनून आज। <laughs> चलो ठीक है। So good good afternoon dear students, good afternoon.
Good afternoon sir.
चलिए Okay, तो आप आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट लेसन्स के ऊपर बात करने वाले हैं।
Good afternoon sir.
आप लोगों ने अपना कैमरा ऑन नहीं किया है, ओके कोई बात नहीं है, कैमरा आपने ऑन नहीं किया है, इसका मतलब नेटवर्क का कोई इशू रहा होगा। चलिए हम आज बात करने वाले हैं इस टॉपिक के ऊपर जो आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। दिखाई दे रहा है ना बेटा? ओके चलिए, तो VITAL VILLAGES THRIVING TOWNS, इस लेसन का मतलब क्या होता है?
Yes sir.
थ्राइविंग मतलब होता है फ्लोरिशिंग, मतलब फलना फूलना, आगे बढ़ना। ओके, थ्राइविंग टाउन्स मतलब टाउन्स फल फूल रहे थे, मतलब क्या फूल रहे थे, फूल रहे थे बलून की तरह, मतलब ये नहीं। Vital villages, villages are important, vital means very important, ठीक है। तो villages are important for thriving towns, मतलब शहरों के विस्तार करने में, शहरों की बढ़ोतरी होने में, शहरों के आगे बढ़ने में गाँवों का एक बहुत बड़ा योगदान है। This lesson means to that. Okay, एक बार मैं रिपीट कर रहा हूं। Thriving towns depends on vital villages. If the if the villages are flourishing, if the villages are rich, if the villagers are good position, if villagers are sound, if villagers are prosperous, then towns will flourish. Towns बढ़ेंगे, उनका विस्तार होगा, उनका एक्सपेंशन होगा। टाउन जो छोटे थे छोटे से बड़े होते जाएंगे, उनमें सुविधाओं का विस्तार होता जाएगा, लोगों की संख्या बढ़ती जाएगी, वहाँ पर ट्रांसपोर्ट सिस्टम का विकास होता जाएगा, वहाँ पर टेलीकम्युनिकेशन का विकास होता जाएगा, विकास होता जाएगा, विकास होता जाएगा और विकास हो जाएगा। मेरी बात समझ रहे हो? मतलब ऐसे करो, टाउन्स को अगर देखना है तो बैलून में हवा भरो, थोड़ी सी हवा भरा है ना, और थोड़ी सी हवा भरो, देखो बैलून फूलता जाएगा, फूलता जाएगा, फूलता जाएगा। वैसे ही हमारा टाउन भी फूलेगा, बड़ा होगा, विस्तार होगा, एक्सपेंशन होगा, अगर विलेजेस साउंड हो। ठीक है, विलेजेस अगर नहीं होते तो ये टाउन्स का विस्तार नहीं होता। इसी कहानी के बारे में आज हमारे सामने अविक्षित सिंह उपस्थित है। तो आज हम अविक्षित का नाम लेकर इस बात को पढ़ेंगे। तो Avikshit at a blacksmith shop. कितने लोग ब्लैक स्मिथ का नाम सुने हो? What is blacksmith?
गोल्ड स्मिथ,
सर जो आयरन से अलग अलग टाइप के अ, चीजें बनाता है।
हाँ, टूल्स बनाते हैं। वेरी गुड, वेरी गुड। तो आ, हाँ, लोहार, <laughs> यस, लोहा, जिसका लोहा ही हार हो वही लोहार है, है ना।
सर लोहार।
इसको ऐसे समझो कि जो लोहे से ही हर चीज़ बनाता हो, लोहे के सामानों को बनाता हो और लोहे से ही वो अपना भी जीवन चलाता हो, आजीविका चलाता हो और दूसरों के जीवन में भी वो सुख समृद्धि लाने का प्रयास करता हो उस लोहे के माध्यम से। अभी अभी आपने मगध एम्पायर के बारे में पढ़ा ना, मगध के एम्पायर के ग्रोथ होने में इस लोहे ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी, जानते हैं? झारखंड और उसके आसपास के जो एरियाज थे वहाँ आयरन मिलता था। आयरन से वो तलवार, त्रिशूल और क्या-क्या सामान, युद्ध में आने वाले सामान, यूज होने वाले सामान, वो सब वो बना लेते थे और दुश्मन के छक्के छुड़ा देते थे। चौका नहीं, छक्का, ये मुहावरा है, दुश्मन के छक्के छुड़ाना ना, दांत खट्टे कर देना, ये सब मुहावरे हैं। चलिए, तो आज हम अभिक्षित के साथ चलेंगे। तो अभिक्षित की यात्रा है आज कहाँ? ब्लैक स्मिथ के शॉप पर। अभिक्षित है क्लास में?
Yes sir.
Very good. Abhikshit sat watching the smiths at the local shop. पड़ोस की दुकान पर मैं तो बहुत बार बैठा हूँ ऐसी दुकानों पर। हम्म। मैं ज़्यादा था और कभी-कभी इनके साथ मैंने बनाया भी है। हमारे गांव के जस्ट बगल में एक लोहार अंकल थे, तो लोहार अंकल के पास मैं पहुंच जाता था, जस्ट घ-, घर के पीछे ही थे, है ना। और समाज की संरचना ऐसी बदली, मैं अभी भी मिस करता हूँ उनका चेहरा मेरे सामने, उनका बचपन का मैं, मैं, मैं जो उनको चेहरा देखा था उनका, वो सब भाइयों का चेहरा मुझे सामने आता है। लेकिन गांव की स्थितियां बदलती गईं, उनको साधन नहीं मिले, उनको रोजी रोटी की तलाश में शहरों की तरफ जाना पड़ा और उनका गांव छूट गया, ठीक है। लेकिन मुझे अनुभव अभी भी उनका जो उन्होंने जो मेरे दिमाग पर एक कंट्रीब्यूशन डाला, इमेज बनाया, वो अभी भी मेरे दिमाग पर है। तो उनके यहाँ एक मशीन होती थी जिसको वो हम लोग हाथ से खींचते थे। देखो मैं अभी अपना कैमरा ऑन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि मैं कैसे खींचता था। ओके, मेरे पास वो है नहीं टूल्स, ढेकुली वहाँ कहा जाता था, उसमें क्या कहता था, ढेकुली, ऐसे ऊपर होता था, इसको ऐसे ऐसे हम लोग खींचते थे ऐसे, और उसमें से हवा आती थी और नीचे उसका कनेक्शन बना हुआ था जहाँ से वो, आ, तेज़ गति से वो जलता था और वो आयरन को मोल्ड करने का काम करता था नीचे। कभी मैं इसकी, इसका वीडियो भी आपको शेयर करूँगा, ठीक है। अभी फ़िलहाल इतना ही से संतुष्ट होने का प्रयास करें। चलिए, तो Avikshit sat watching the smith at the local shop. There was a small bench on which iron tools like axes and sickles were laid out, ready for sale. A bright fire was burning. देखो नीचे भी फायर की बात कर रहा हूँ ना। And two men were heating and beating metal rods into shape. ठीक है, heat the iron when it is heated, when it is red. ठीक है, जब गर्म हो ना लोहे पर चोट तब पहुंचाओ जब ये गर्म हो, लाल हो, क्योंकि वो लाल जब होगा ना, लाल होने का मतलब क्या हुआ, वो सॉफ्ट हो गया। और जब सॉफ्ट है तो इसको हिट करो और जिस तरीके के शेप में डालना चाहो तो उस तरीके के शेप में ढाल लो। जैसे छोटे छोटे बच्चे हैं ना, इन बच्चों को अच्छा बनाना है तो इन पर अभी से ध्यान देना पड़ेगा, इनकी रूटीन को ध्यान देना पड़ेगा कि वो सवेरे कितने बजे उठते हैं, वो किस तरह के चीज़ों को देखते हैं, कहाँ जाते हैं, किससे बात करते हैं, कैसे बात करते हैं। वो जैसा बनाना चाहोगे वैसे ही बन जाओगे। बचपन की जो चीज़ें हैं, क्योंकि आपका मन मोल्ड होने की स्थिति में है, लेकिन जैसे जैसे आप बड़े होते जाएँगे, आप रिजिड होते जाएँगे, कड़े होते जाएँगे, और आप जो चीज़ें बचपन से देखते जाएँगे वही सच लगने लगेगा। बुरी आदतें अगर आप पकड़ लिया आपने तो बुरे लोगों के संगत में रहने लगे और बुरे बन जाएँगे। अच्छे लोगों के संगत में रहेंगे, समय का सदुपयोग करेंगे, माता पिता की आज्ञा का पालन करेंगे, अच्छे बन जाएँगे। तो लोहे से हम क्या सीख सकते हैं? लोहा जब गर्म है तो वो सॉफ्ट है, और आप जब छोटे हैं तब सॉफ्ट है। तो जब सॉफ्ट है तभी बदलाव आ सकता है, तभी मोल्ड हो सकता है। ठीक है, जब बड़े होते जाएँगे तो आपके जीवन में रिजिडिटी आते आती जाएगी, कड़कपन आता जाएगा, स्वभाव में विनम्रता का अभाव होता जाएगा और आप निगेटिव पर्सनालिटी बन जाएँगे। इसलिए लोहे से हमको ये शिक्षा मिलती है। लोहार की शॉप पर से हमने ये वैल्यू निकालने का प्रयास किया। Okay, a bright fire was burning and two men were hitting and beating. कभी ये बीटिंग जरूरी होता है, इसलिए बच्चों को लगाना भी चाहिए। प्रिया, एम राइट? अरे खामोशी हो गई बीटिंग के नाम पर।
Yes sir.
<laughs> चलो, heating and beating, okay, metal rods into shape. ठीक है, आप लोगों को शेप में लाने के लिए, सही दिशा देने के लिए हीटिंग एंड बीटिंग जरूरी है। <laughs> ये हीट नहीं, H E A T heat नहीं, H I T hit. Okay, इसका ध्यान रखना। ओके, तो heating and beating metal rods into shape. ठीक है, बी पॉजिटिव। ओके, निराश होने की जरूरत नहीं है, मैं पीटने वाला नहीं। Okay, it was very hot and noisy. ठीक है, आवाज होगी, जब बीटिंग होगी तो आवाज होगी ना, बच्चे को मारोगे तो कितना तेज रोएगा, करने लगेगा। खुशी पाल कहाँ हो, मैं जब मन लगा इधर उधर देख रहे तो मन करे लगा दे तुमको तो, है ना। <laughs> इधर उधर मत देख, है ना, ध्यान लगा पढ़ाई करने में। ठीक है, देखो कैमरा ऑन करने से ही फायदा होता है।
कैमरा ऑन करने से ही फायदा होता है। तो हीटिंग एंड बीटिंग से हम आगे बढ़ते हैं। नॉइज तो होना ही है, तो लोहे पे भी काफी नॉइज होगा। And yet it was fascinating to watch what was happening. लेकिन अभिक्षित को मजा आ रहा था, अरे ये क्या हो रहा है, ये हीटिंग है, बीटिंग है, हीट है, है ना, हीटिंग हो रही है, वो पुलिंग हो रही है, मशीन है, गर्म हो रहा है, क्या हो रहा है, कैसे कैसे चीजें बन रही हैं। अभिक्षित तो देखता ही रह गया। हम राइट अभिक्षित? बोलो भाई। हम्म, हाँ, आयरन टूल्स एंड एग्रीकल्चर।
Yes sir.
देखो एग्रीकल्चर का संबंध आयरन टूल्स के साथ कैसे है? अब फ्लोरिशिंग कैसे नहीं होगा भाई? देखो मगध का एम्पायर किंगडम से एम्पायर कैसे नहीं बनेगा? जब आयरन का यूज किया होगा उन लोगों ने, है ना, खेती करने के लिए, देश की रक्षा करने के लिए, आर्म्स एम्यूनिशंस बनाने के लिए, ठीक है, प्रोडक्शन करने के लिए, बाउंड्री बनाने के लिए, घ-, घरों को बनाने के लिए, सब कुछ के लिए किया होगा, तो कैसे नहीं वो आगे बढ़ेगा। आयरन टूल्स एंड एग्रीकल्चर से इस बात को हम समझने का प्रयास करेंगे। We often take the use of iron for granted today. आज हम आयरन को बहुत, हमारे जीवन, जीवन में बहुत सारे आयरन की चीज़ें हैं, उसको हम ग्रांटेड ले लिए, मतलब उसको हम बड़े आराम से नहीं समझ पाते हैं, उसको हम ओ हाँ आयरन है तो है, ऐसे ऐसा एटीट्यूड समझते हैं। लेकिन नहीं, पुराने ज़माने में इसके बड़े इंपॉर्टेंस थे। Things made of iron and steel are part of our daily lives. आज भी है डेली लाइफ। ये अलग बात है कि आज प्लास्टिक का युग आ गया है, it is a plastic age, और हम प्लास्टिक के बहुत सारे सामान अपने आसपास देखते हैं और वो वेस्ट होता है और इन्वायरमेंट को डिग्रेड करता है, सॉइल पॉल्यूशन फैलाता है और सस्टेनेबल नहीं होता है। लेकिन आयरन ऐसा नहीं है। आयरन क्या है, वो आयरन अब यूज करोगे नहीं यूज करोगे, थ्रो कर दोगे, जमीन में जाएगा, उसमें स-, मिल जाएगा, उसमें आयरन मिट्टी को आयरन रिच कर देगा। वो आयरन सब्जियों के माध्यम से, फलों के माध्यम से, भोज अन्न के माध्यम से वो, वो प्लांट्स में आएगा, वो आयरन हमारे बॉडी में आएगा, हीमोग्लोबिन की मात्रा को बढ़ाएगा, ब्लड के सर्कुलेशन को ठीक करेगा। आयरन टेबलेट खाने के लिए डॉक्टर्स बोलते हैं, सजेस्ट करते हैं। आयरन की कमी से मेंटल जो, अ, क्या कहते हैं उसको, अ, या I Q है, I Q level कम हो जाएगा, म-, अ, मेंटल ग्रोथ कम हो जाएगा आयरन की कमी से। बच्चों को आयरन की कमी अगर हो तो बच्चे लेजी फील करने लगते हैं, बच्चों को आलस से ज़्यादा आने लगता है। तो आयरन वो चीज़ है। समझ में आ रही मेरी बात? The use of iron began in the subcontinent around 3000 years ago. 3000 साल पहले ये आयरन इस सब कॉन्टिनेंट में, इंडिया is सब कॉन्टिनेंट, भारतीय उपमहाद्वीप में 3000 साल पहले तक, इस उससे पहले इसका यूज शुरू हो गया था। Some of the largest collection of iron tools and weapons were found in the megalithic, ठीक है, ब्यूरियल्स। मेगालिथिक में जो ब्यूरियल्स बनाया जाता था ना, मेगालिथ आपने पढ़ा ना, नियोलिथिक एज, मेगालिथ जो होते थे, जो म, स्टोन्स के बोल्ट्स बन, बनाए जाते थे, उसमें लोग अपने डेली यूज़ के सामान को रखते थे, है ना, जिससे हमको पता चला कि यहाँ पर लोगों, लोग किन किन चीज़ों का यूज़ करते थे, ठीक है। तो मेगालिथ, ठीक है। तो some of the largest collection from iron tools and weapons were found in the megalithic burials about which you have read in chapter 4, ठीक है। रेफरेंस देख लेना और ज़्यादा जानकारी लेने के लिए वहां कर लेना, ठीक है। Around 2500 years ago there is evidence for growing use of iron tools. Iron के बहुत सारे सामान दिखने लगे थे, बनने लगे थे 2500 साल पहले। These included axes for clearing forest, जंगल को की सफाई करने के लिए एक्स का, कुल्हाड़ी का यूज करते थे, हिंदी में इसको कुल्हाड़ी कहते हैं। आपने देखा होगा एक्स वाली एक स्टोरी पढ़ी होगी, जो कि एक फार्मर होता है, वो उसका एक्स वो गिर जाता है, पानी में गिर जाता है, तो उससे कोई प्रकट होता है, वो बोलता है क्या चाहिए तुमको, तुमने कि ये तुम्हारी एक्स है, तुमने नहीं, इस तरह की एक स्टोरी भी है, ठीक है। गोल्डन एक्स उसको देता है, ठीक है। तो इस तरीके से एक वो आप स्टोरी उसमें मॉरल वैल्यूज़ के लिए वो बनाए, स्टोरी क्रिएट की गई थी। तो as we have seen in chapter 5, the ploughshare was useful for increasing agriculture production, ठीक है। तो एग्रीकल्चर के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए जो प्लाऊ मशीन जो पहले आती थी ना, जिसमें हम देखते थे कि बैल के आगे एक मशीन लगी होती थी ना, उसका शेप आपने देखा होगा, हम्म, आपने देखा होगा इस तरीके का शेप जो आपके बगल में आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है ना, देख रहे हो? हम्म, बोलो भाई,
नो सर, सर कुछ दिखाई नहीं।
नहीं दिखाई दे रहा है?
सर दिख रहा है।
अरे
सर ये जो एट्थ चैप्टर है ये चैप्टर
सर अब दिखाई दे रहा है।
अच्छा अच्छा चलो ठीक है, ये दिखाई दे रहा है ना?
है।
हाँ, अभी तो हम इसी कहानी पढ़ रहे थे अब iron tools and agriculture, okay.
Yes sir.
चलो इसके, इसका वीडियोस तो मैंने बनाया ही है, वो वीडियोस में आपको सब कुछ क्लियर दिखाई देगा, ओके। चलो तो ये हमने देखो आयरन के टूल्स, ये अभी आप देखो तो आपके घरों में इस तरह के टूल्स दिखाई दे रहे हैं ना, बोलो भाई,
सर जो ये, ये, क्या बोलते हैं एट्थ चैप्टर है, मेरी बुक में नाइन्थ चैप्टर है।
कोई इशू नहीं है, टॉपिक तो वही है ना बेटा, ठीक है। देखो ये आयरन टूल्स आपको दिखाई दे रहे हैं ना, इस तरह के आयरन टूल्स आपने देखे अपने घरों में या नहीं देखे, या गांव में देखा होगा? हाँ, ये देखो, ये पकड़, ये तो आपने देखा होगा ना पकड़, जब आपने घर में रोटी बनाते समय या कोई भारी गर्म सामान को हटाते हैं तो इस तरह का, इस तरह का टूल्स देखा है ना, उसके शेप थोड़े अंतर आ गए होंगे, अलग बात है। पहले के शेप इसी तरह के आते थे, लेकिन अब थोड़ा उसमें परिवर्तन थोड़ा बहुत आ गया है, ठीक है। लेकिन बेसिक चीज़ तो वही है ना, बोलो, टंग्स, एक्स, है ना, सिकल्स, ये किसान बहुत सारा यूज करते हैं। देखो ये हार्वेस्टिंग करते समय इसका यूज किया जाता है ना, इस तरह का जो फसल को काटते हैं तो फसल को काटते समय इसका यूज किया जाता है। देखो ये स्क्रीन पर जो दिखाई दे रहा है सिकल्स, ओके।
टोंग्स, ठीक है, इन सब चीज़ों का यूज, इसका यूज किचन में किया जाता है, इसका यूज किचन में किया जाता है, देखा है कि नहीं देखा है आपने? बोलिए बोलिए भाई, बोलो बेटा।
Yes sir.
ओके चलो, तो आपने अभी ये देखा कि हम आयरन टूल्स और एग्रीकल्चर का संबंध कितना नज़दीक का है। अभिक प्रभाकर के साथ हमने इसकी यात्रा की, करेक्ट ना?